शिक्षा विभाग में शिक्षकों के ट्रांसफ़र के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के ऑप्शन एजुकेशन पोर्टल पर दे दिए गए हैं, जिनसे शिक्षक अपने ट्रांसफ़र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ट्रांसफ़र के लिए हम अपना ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, ऑनलाइन आवेदन करते समय हमें कौन-कौन सी समस्याएँ आ सकती है और इन समस्याओं का समाधान हमें कैसे करना है, इसकी एक लाइव प्रोसेस हम देखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउज़र में एजुकेशन पोर्टल को ओपन करके इसमें अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। जैसे हम लॉगिन करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा, जहां टीचर ट्रांसफर का एक ऑप्शन दिया है। इस ऑप्शन को हमें ओपन करना है। तो जैसे हम इस ऑप्शन पर क्लिक करके इसे ओपन करेंगे तो एक नए पेज पे कुछ जानकारियां आएंगी, जहां से हम ट्रांसफर के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं इसमें एक ऑप्शन दिया गया है ट्रांसफर एप्लीकेशन का। जैसे हम कर्सर इस पर लेकर जाते हैं तो कुल छह ऑप्शन इसमें नीचे आ जाएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन है व्यू माय वैकेंसी का। इस ऑप्शन पर क्लिक करके हम रिक्त पदों की जानकारी चेक कर सकते हैं। अब हमें अपना आवेदन रजिस्टर्ड करना है, अर्थात ट्रांसफर के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है। तो जो सेकंड ऑप्शन है रजिस्टर एप्लीकेशन, इस ऑप्शन पर क्लिक करके हमें इसे ओपन कर लेना है। जैसे हम ओपन करेंगे तो हमारी व्यक्तिगत जानकारी एक नए पेज में आएंगी। साथ ही ट्रांसफर के लिए हमें कुछ जानकारियों को सेलेक्ट करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं कि हमारी व्यक्तिगत जानकारी आ चुकी है। साथ ही ट्रांसफर के लिए हमें कुछ जानकारियों को सेलेक्ट करना है, जिसमें विकलांगता संबंधी जानकारी है, इसके अतिरिक्त वैवाहिक स्थिति की जानकारी है, यदि आपको किसी प्रकार का कोई गंभीर रोग है इससे संबंधित जानकारी हमें इसमें सेलेक्ट करना होता है। अब इसमें एक महत्वपूर्ण ऑप्शन है वैवाहिक स्थिति का। इस संबंध में काफी सारे शिक्षक साथियों का प्रश्न आ रहा था कि इसमें कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि इसमें पांच छह ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें पहला ऑप्शन है अविवाहित का। यदि आप अविवाहित हैं तो आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करें। दूसरा ऑप्शन विवाहित का है, लेकिन इसमें कंडीशन दी गई है कि पति या पत्नी सरकार के नियमित कर्मचारी नहीं है। तो यदि इस प्रकार से ऑप्शन हमारे लिए अप्लाई होता है तो हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। इसके अतिरिक्त इसमें आप देखेंगे कि दो ऑप्शन और हैं, पति या पत्नी स्कूल शिक्षा विभाग के एक नियमित कर्मचारी है। यदि नियमित कर्मचारी स्कूल शिक्षा विभाग में है तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। साथ ही पति या पत्नी राज्य या केंद्र सरकार के एक नियमित कर्मचारी है, यदि हैं तब इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। इसके अतिरिक्त इसमें विधवा, विदुर, तलाकशुदा और परित्यक्ता का भी ऑप्शन दिया गया है। तो आपके लिए जो भी ऑप्शन सुटेबल हो उस ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है और ऊपर जो ऑप्शन दिए गए हैं इन सभी ऑप्शनों को आपको हाँ या नहीं में सेलेक्ट करना होगा। और इसके उपरांत जब आपने सभी जानकारियों को सेलेक्ट कर लिया, आपको रजिस्टर्ड एप्लीकेशन नीचे जो ऑप्शन दिया रहेगा उस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो मैसेज आएगा कि आपके स्वैच्छिक स्थानांतरण के आवेदन को सफलतापूर्वक दर्ज कर लिया गया है। और नेक्स्ट पेज में आपको चॉइस फिलिंग के लिए ऑप्शन आ जाएंगे, जहां वैकेंसी कोड और पोस्ट कोड, वैकेंसी कोड या पोस्ट कोड के आधार पर अपनी चॉइस फिलिंग कर लेना है। अब यदि आपको रिक्त पदों की जानकारी चेक करना हो तो नीचे ऑप्शन दिया गया है स्वैच्छिक स्थानांतरण विकल्प देखने के लिए, यहाँ क्लिक करें। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नई टैब में नया पेज ओपन होगा, जहां आपको जिला और विकासखंड चुनना है और इसके उपरांत व्यू पोस्ट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो संबंधित जिला और विकासखंड में जितने रिक्त पद होंगे वो सभी नीचे आ जाएँगे। साथ ही इसमें वर्किंग पोस्ट भी बताएगा, सैंक्शन पोस्ट भी बताएगा। तो यहाँ से हमें जो पोस्ट कोड है इसे किसी डायरी में नोट कर लेना है या कॉपी कर लेना है और इसके उपरांत आपको इस बॉक्स में फिल करना होगा, टाइप करना होगा। इसके उपरांत जैसे आप इसे टाइप करेंगे और व्यू वैकेंसी डिटेल्स इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो संबंधित पोस्ट कोड का जो स्कूल है उसकी जानकारी नीचे आ जाएगी। जैसे आप देख सकते हैं जो पोस्ट कोड हमने फिल किया है, इस पोस्ट कोड से संबंधित जानकारी नीचे आ चुकी है, शाला का नाम आ चुका है। अब यदि इसे हमें रजिस्टर्ड करना हो तो आपको रजिस्टर्ड इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो चॉइस है वो रजिस्टर्ड हो जाएगी। इस प्रकार से आपको एक एक शाला की चॉइस फिलिंग कर लेना है अपनी प्राथमिकता के आधार पर। साथ ही इसमें बता दें कि यदि आपके द्वारा कोई गलत चॉइस फिलिंग कर ली गई तब आप इन्हें रिमूव भी कर सकते हैं। जैसे आप देखेंगे कि इसमें रिमूव चॉइस का भी ऑप्शन दिया गया है। तो यदि आपको लगता है कि आपके द्वारा कोई गलत चॉइस फिलिंग हो गई है तब आप रिमूव चॉइस इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी चॉइस को रिमूव भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें बता दें कि चॉइस फिलिंग के लिए कुल 19 जिलों को फ्रीज किया गया है, अर्थात इन 19 जिलों में कोई बाहर के जिले के जो शिक्षक हैं वे ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकेंगे, लेकिन इन जिलों के शिक्षक जिले के भीतर इनमें आवेदन कर सकते हैं। साथ ही इन जिलों को छोड़कर अन्य दूसरे जिलों में भी इन जिलों के शिक्षक अपना आवेदन कर सकते हैं। इन जिलों में आवेदन इसलिए नहीं होगा क्योंकि इन जिलों में पहले से ही अतिशेष शिक्षक हैं। तो आपको अपनी चॉइस फिलिंग कर लेना है प्राथमिकता के आधार पर एक एक स्कूल को चयन करके, और इसके उपरांत आपको अपने एप्लीकेशन का प्रिंट ले लेना है। जो आपका ड्राफ्ट एप्लीकेशन है इसका प्रिंट लेना है। प्रिंट लेने के लिए जो चौथा ऑप्शन है इस पर क्लिक करें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके द्वारा जो जानकारी इसमें दर्ज की गई है और जो स्कूल सेलेक्ट किए गए हैं वे सभी जानकारी आपके ड्राफ्ट एप्लीकेशन में आ जाएगी। जैसे आप देख सकते हैं ऊपर व्यक्तिगत जानकारी है, इसके उपरांत जो जानकारी आपने सेलेक्ट किया है वो जानकारी आ चुकी है। साथ ही आपने जो स्कूलों का चयन किया है उन सभी स्कूलों के नाम आ चुके हैं। इसके अतिरिक्त इसमें घोषणा पत्र भी दिया गया है। अब बहुत सारे शिक्षक साथियों का प्रश्न आ रहा था कि सर घोषणा पत्र कहाँ से प्राप्त होगा, इसे कहाँ अपलोड करना है, कैसे अपलोड करना है। तो इसमें बता दें कि जो आपका ड्राफ्ट एप्लीकेशन है इसमें ही घोषणा पत्र रहता है जिसमें हस्ताक्षर करके आपको अपलोड करना होगा। अब इसमें बता दें कि आपने जो जानकारी दर्ज की है वही जानकारी इस ड्राफ्ट एप्लीकेशन में प्रदर्शित होगी। तो इन जानकारियों को आपको बहुत ही सावधानी से चेक कर लेना है, क्योंकि यदि इसमें कोई त्रुटि है तब आप अभी इसमें एडिट या डिलीट कर सकते हैं। लेकिन एक बार यदि आपने अपने आवेदन को लॉक कर दिया तब आप अपने आवेदन को एडिट या डिलीट नहीं कर पाएँगे। तो आपको सभी जानकारियों को इसमें सावधानी से चेक कर लेना है और 100% सेटिस्फाइड हो जाने के उपरांत ही इसका प्रिंट लेकर इसमें हस्ताक्षर करना है और इसे पीडीएफ में आपको बनाना है और इसके उपरांत लॉक करते समय से आपको अपलोड करना होगा। अपलोड कैसे करें वो भी हम देखेंगे। साथ ही इस ड्राफ्ट एप्लीकेशन में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, वेरिफिकेशन कोड, इसे भी आपको किसी डायरी में नोट कर लेना है, क्योंकि जब आप अपने आवेदन को लॉक करेंगे तो इस वेरिफिकेशन कोड की आवश्यकता होगी। तो जैसे हम इसे कॉपी कर लेते हैं और इसके उपरांत आइए देखते हैं कि हम अपनी फाइल को कैसे अपलोड करें और अपने आवेदन को कैसे लॉक करें। तो लॉक करने के लिए आप देखेंगे कि इसमें ऑप्शन दिया गया है, आप देख सकते हैं पांचवें नंबर पर ऑप्शन है लॉक एप्लीकेशन का। अपनी फाइल को लॉक करने के लिए, अपने आवेदन को लॉक करने के लिए हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसी ऑप्शन से हम अपने जो ड्राफ्ट एप्लीकेशन है, जो अपना घोषणा पत्र है, इसे अपलोड करेंगे। तो हमने लॉक एप्लीकेशन पर क्लिक किया। जैसे हमने क्लिक किया तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा, जहां सबसे पहले हमें वेरिफिकेशन कोड फिल करना होगा। तो हम वेरिफिकेशन कोड फिल कर देते हैं जो कि अभी हमने कॉपी किया था। इसके उपरांत स्वहस्ताक्षरित घोषणा पत्र अपलोड करें। हमें जो अपना घोषणा पत्र है इसे अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए चूज फाइल इस ऑप्शन पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे घोषणा पत्र आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से हमने पीडीएफ फॉर्मेट में बना लिया है और इसमें अपने सिग्नेचर भी कर लिया है। अब इस पीडीएफ फॉर्मेट को हमें अपलोड करना है, तो हम अपलोड करते हैं। अपलोड करने के लिए चूज फाइल इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे हमने क्लिक किया तो एक फोल्डर ओपन होगा, एक बॉक्स ओपन होगा, जहां से हमें पीडीएफ फाइल को सिलेक्ट करना है, चुनना है। तो जहां पर हमने जिस फोल्डर में भी हमने सेव करके रखा अपनी फाइल को, उस फोल्डर को सिलेक्ट करें और यहां से अपनी फाइल को सिलेक्ट कर लें। जैसे हम अपनी फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके उपरांत ओपन इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हम ओपन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारी पीडीएफ फाइल यहाँ पर आ चुकी है। अब आवेदन लॉक करने के लिए सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है, स्वहस्ताक्षरित घोषणा पत्र अपलोड करें और अपना स्वैच्छिक स्थानांतरण का आवेदन लॉक करें। हमें सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। लॉक करने के पहले जो निर्देश ऊपर दिए गए हैं इन्हें आप अच्छे से अध्ययन कर लें। जैसे जो पीडीएफ का साइज है वो बताया गया है कि एक एमबी से कम हो, तो एक एमबी से कम अपना घोषणा पत्र पीडीएफ फॉर्मेट में आपको बनाना है और इसे अपलोड करना है। और निर्देशानुसार सभी कार्रवाई हो जाने के उपरांत आपको नीचे जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका आवेदन लॉक हो जाएगा। अब आवेदन लॉक होने के उपरांत आप अपने आवेदन को ना तो एडिट कर पाएंगे और ना ही डिलीट कर पाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सक्सेस का मैसेज आ चुका है और आपका घोषणा पत्र सफलतापूर्वक अपलोड हो गया है, इस प्रकार से मैसेज आ चुका है। साथ ही आप देखेंगे कि आपका जो लॉक एप्लीकेशन है वो भी यहाँ पर प्रदर्शित होने लगा है, जिसमें आप अपनी जानकारियों को चेक कर सकते हैं कि आपने कौन-कौन सी जानकारी इसमें सेलेक्ट किया है। साथ ही आप स्कूलों के नाम भी इसमें देख सकते हैं कि आपने किन स्कूलों का चयन किया है। तो इस प्रकार आप बहुत ही आसानी से अपने ट्रांसफर के लिए एजुकेशन पोर्टल में अपना ऑनलाइन आवेदन दर्ज कर सकते हैं। ये थी ऑनलाइन आवेदन करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।